हेलो गाइस, मैं Kumar Neeraj स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। गाइस, जैसा कि मैंने कहा था पिछला पार्ट में कि मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा एक नया पार्ट जिसमें मैं बताऊंगा कि लेआउट कैसे तैयार होता है एक Blogger के अंदर। बिल्कुल, तो उम्मीद करता हूं कि आपने पिछला वीडियो देखा होगा, आपको पसंद आया होगा वो वीडियो जिसमें मैंने बताया था कि किस तरीक़ा से पेज क्रिएट होता है और कौन-कौन सा पेज महत्वपूर्ण है आपके लिए, इम्पोर्टेंट रखता है, क्योंकि अगर आप वो पेज को ऐड नहीं कीजिएगा तो आपके Blog को आगे चल के मोनेटाइज नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसमें वो पेज बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड थी। ठीक है, तो आज का जो हम लोग का वीडियो है दरअसल जानना है उसमें कि हम लोग किस तरीक़ा से Blog के लेआउट को बिल्कुल अरेंज करेंगे और Blog को डेकोरेट करेंगे, इसके बारे में आज जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जा कर के सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि बेल आइकन नहीं दबाइएगा तो मेरे जितने भी महत्वपूर्ण वीडियो आते हैं वो आप नहीं देख पाइएगा। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जिस Blog पे आपको काम करना है, ये तो मेरा पुराना Blog है, ये तो आपने देखा है पहले भी। ठीक है, जिस Blog पे आपको काम करना है उस Blog को खोलना पड़ेगा। ठीक है, तो न्यू टैब पे आते हैं और नए Blog को खोलते हैं, जो Blog मैंने आपको पहले भी दिखाया है जिसमें क्रिएट करना बताया था, वही Blog को खोलूँगा और उसी में डेकोरेशन हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, क्योंकि हम लोग के पास वही एक Blog है जिसमें हमने अभी तक दो तीन चीज़ देखा है और अभी उसमें टेम्पलेट लगाना बाकी था, यानी कि लेआउट वर्क बाकी था। ठीक है, तो लेआउट पे काम करेंगे, then template template पे हम लोग काम करेंगे। ठीक है ना, चलिए शुरू करते हैं। तो कैसे होगा, सबसे पहले आपको अपना Blog यहाँ से क्लिक करके खोल लेना है। ठीक है, यहाँ मैंने बहुत सारा Blog बनाया है, यहाँ पे Digital Designer. ठीक है, Digital Designer खोलना है क्योंकि ये सब पहले का Blog है, इसी पर मैंने आपको सिखाया था। ठीक है, इस पर क्लिक करके आप आ जाइएगा, आपके पास विंडोज़ अपीयर होगा, इसी में आपको लेआउट के ऑप्शन में जाना होगा। ठीक है, यहाँ ओपन हो गया, मैंने इतना पोस्ट डाल दिया अभी तक। ठीक है, ये सारा पोस्ट अभी जितना भी पोस्ट डाला है एक अगस्त तक लास्ट मैंने डाला है, क्योंकि दो अगस्त को मैं बिजी था, तीन अगस्त को मैं बिजी, तो इसलिए पोस्ट डला नहीं पाया था। अभी तक व्यूज़ नहीं है इसमें, क्यों? क्योंकि मैंने इसमें वर्क नहीं किया है अभी। ठीक है, क्योंकि ये आपको सिखाने के लिए ही स्पेशली ये Blog मैंने बनाया था, है ना। तो चलिए चलते हैं लेआउट पे। यहाँ लेआउट आपको मिल जाएगा। ठीक है, नीचे ऑप्शन है लेआउट का, दिख रहा है। यहाँ पर आप लेआउट पे क्लिक कीजिएगा, लेआउट खुल जाएगा। ठीक है, हम लोगों को दो चीज़ तीन चीज़ समझना है और वो चीज़ आपको तभी समझ में आएगा जब आप अपने Blog के प्रीव्यू को देखे रहिएगा। ठीक है, Blog का प्रीव्यू देखना भी बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो प्रीव्यू के लिए मैं यहाँ व्यू Blog पे क्लिक करके दूसरा पेज खोल लेता हूँ, ऑटोमेटिक दूसरा पेज खुल जाएगा। ठीक है, पहला पेज आप लेआउट में यहाँ पे तो है ही, आपका लेआउट है ये।
इसमें बताऊंगा कैसे होगा वर्क। और दूसरा जो है वो आपका अपना Blog का फ्रंट पेज होगा, जिसमें आपका Blog दिखाई देगा, डिस्प्ले होगा कि किस तरीक़ा से अरेंज किया हुआ है आपका डाटा और किस तरीक़ा से हम लेआउट पे वर्क करेंगे तो ये डाटा रीअरेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि आपके Blog के ऊपर सबसे ऊपर टाइटल दे रखा है, है ना। सबसे ऊपर क्या दे रखा है? टाइटल दे रखा है, क्लियर, ठीक है। और इसके नीचे मैंने जो डिस्क्रिप्शन लिखा था, अभी तक मैंने एडिट नहीं किया डिस्क्रिप्शन को, छोटा ही है ये, ठीक है। मैं करूँगा, अभी टाइम थोड़ा कम मिल पा रहा है क्योंकि आपके लिए वीडियो ही बनाना पड़ता है और सारा वर्क भी करना पड़ता है, तो इस कारण से मैं इस पर ज़्यादा अभी वर्क नहीं किया हूँ। लेकिन मैं जब वर्क करूँगा तो आपको डीपली दिखाऊँगा इस पर वीडियो कि किस तरीक़ा से मैंने इसको अरेंज किया है, है ना। तो अभी हम लोग देख रहे हैं कि पोस्ट डाला हुआ है, नीचे भी पोस्ट डाला हुआ है, ठीक है, क्लियर, सिंपल सा दिख रहा है पोस्ट, बिल्कुल बहुत सिंपल, ठीक है। तो इस तरीक़ा से बहुत सिंपल आपका लेआउट दिखाई दे रहा है और इसमें कुछ नहीं, प्रोफाइल है, सर्च Blog है और ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है, बहुत इंटरेस्टिंग नहीं है, देखिए नहीं है ना, बहुत सिंपल सा है। नीचे भी कुछ नहीं है, कोई ऑप्शन कोई आइकन नहीं है। तो ये कब आएगा, किस कंडीशन में यहाँ पर और भी ऑप्शन आएंगे, ठीक है, और भी बहुत सारा यहाँ पे फीचर्स आएगा, कैसे लाएंगे हम, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि आपका जो ये जो डाटा होता है अरेंज किया हुआ, ये कैसे रीअरेंज आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अबाउट का यहाँ पेज है ना, उसके नीचे आर्कीव का पेज है, ठीक है, तो उसके उसके ऊपर रिपोर्ट बस का पेज है। तो ये इतना सारा जो पेज है सब ऊपर नीचे हो सकता है, कैसे, ठीक है। अभी तो इसमें कम डाटा इसलिए कम दिख रहा है, लेकिन जब ज़्यादा डाटा होगा तो ये पूरा एरिया भर जाता है। ये जो एरिया आप देख रहे हैं खाली खाली, ये एरिया पूरा भर जाता है, ठीक है। तो एडिटिंग करने के दौरान बताऊंगा कैसे भरेगा ये एरिया। सबसे पहले हम लोग चलते हैं इस लेआउट पे। लेआउट पे हम लोग देख रहे हैं कि सबसे ऊपर जो ये नेविगेशन आप दिखाई दे रहा होगा, इसमें क्लिक कीजिएगा तो आपको ऑप्शन खुलता है। देखिए ये जो नेविगेशन है आपके मेनू पैनल के लिए होता है। जो मेनू पैनल कौन सा यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको, सबसे ऊपर टॉप पे होता है। ये जो आपको पैनल दिखाई दे रहा है, ये पैनल दिखाई दे रहा है ना, ये सारा पैनल, ये आपका मेन मेनू पैनल है, ठीक है, यहाँ पर है, क्लियर। तो इसीलिए इसको नेविगेशन कह रहा है। नेविगेशन का आप कलर अपने अकॉर्डिंग, अगर ब्लू कीजिएगा तो ये ब्लू हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके जैसे ही सेव कीजिएगा आप, तो आपको मैं दिखा सकता हूँ। इस पे जाने के बाद इस पे जाऊँगा, अभी कलर देख रहे हैं क्या है, मैं रिफ्रेश करता हूँ एफ फाइव बटन प्रेस करके, एफ फाइव बटन से रिफ्रेश कर रहा हूँ और देखिए यहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा। थोड़ा नेट स्लो है, क्षमा चाहूँगा इसके लिए, लेकिन वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि बारी बारी से मैं सारा लेआउट आपको सिखाऊंगा यहाँ पे, ठीक है ना। देखिए कलर चेंज हो गया ना यहाँ पे। इस तरीक़ा से हम फर्स्ट लेआउट का कलर हमने चेंज किया, ठीक है। उसके बाद मेरे पास जितने भी ऑप्शन होंगे इसमें, ठीक है, जितने भी ऑप्शन होंगे मैं सारे पर धीरे धीरे करके वर्क करूँगा। अब उसके नीचे हेडर, अब यहाँ पे हेडर को आपको जब भी एडिट करना होगा तो यहीं पे आना होगा। हेडर पे आइएगा, अपना टाइटल चेंज करना होगा तो यह टाइटल चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप ईजिली जो डाटा आपने लिखा था उस समय डिस्क्रिप्शन में वो आप चेंज करना चाहते हो चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप फ़ोटो लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप कोई भी फ़ोटो जो भी आपको इच्छा हो यहाँ से वो फ़ोटो आप ऐड कर सकते हैं। जैसे कि लोगो का फ़ोटो मैं यहाँ से क्लिक करूँगा, जो भी हमारे पास लोगो होगा यहाँ से चूज कीजिएगा, क्योंकि ये लोगो के रिगार्डिंग ही है। और आपका लोगो जहाँ भी होगा, आपका लोगो जहाँ भी होगा उसको सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। सर्च करके देन आप उसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं देखता हूँ हमारी लोगो है कहाँ, क्योंकि बहुत दिन बाद मैं सर्च कर रहा हूँ लोगो। यहाँ लोगो है, इस पर क्लिक करना, डबल क्लिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे फाइल अपलोड होने लगेगा। अपलोड होगा तो यहाँ डिस्प्ले आपको करेगा, ठीक है। और उस इमेज का आपको एक यूआरएल ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाता है, ठीक है। एक यूआरएल ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाता है। जब आप लगाओगे इस इमेज को तो आपके फ्रंट पे आपका डिस्प्ले करेगा। देखिए यहाँ आ गया ना, यहाँ नीचे में यूआरएल आ जाएगा, ठीक है। अभी तो नहीं है लेकिन आ जाएगा। देखिएगा अभी मैं सेव कर रहा हूँ फिलहाल, इसको सेव पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप जैसे ही रिफ्रेश कीजिएगा पेज को तो लोगो अपीयर हो जाता है। लेकिन ये थीम के अकॉर्डिंग होता है, अगर थीम सपोर्टेड होगा तो यहाँ पर आएगा, थीम अगर सपोर्ट नहीं करेगा तो हो सकता है कि वो साइज़ लार्ज हो जाए। देखिए इस थीम में ये लोगो सपोर्ट नहीं किया है, ठीक है। तो आपका साइज़ जो होगा लोगो का एक डायमेंशन फिक्स होगा, उस डायमेंशन के अकॉर्डिंग लोगो होना चाहिए। इस लोगो का काफ़ी बड़ा साइज़ था इसलिए लोगो देखिए बाहर तक चला आया, दिख रहा है ना। मैं एक और लोगो है, मैं उसको ट्राई करता हूँ, देखता हूँ कि उसमें क्या होता है, ठीक है। एक और लोगो है, मैं इस पर ट्राई कर रहा हूँ, क्या उसकी साइज़ भी इतना ही है या इससे बड़ी है, मैं देख लेता हूँ। इस पर क्लिक फिर से करना है, अपलोड इमेज, ठीक है। ये ऑटोमेटिक हट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ फिर से फाइल पे आइएगा, ठीक है, और देन आपको फिर सर्च करना है आपका फाइल है कहाँ, तो आप अपना जहाँ फाइल रखे होइएगा वहाँ से आप फाइल को सर्च कर लीजिएगा। मेरा ये फोल्डर है तो मैं यहाँ से आपको सर्च करके लगा के देख रहा हूँ क्या इसकी साइज इसके अकॉर्डिंग है या इससे भी बड़ी है, ठीक है। अभी साइज़ फिक्स नहीं है क्योंकि ब्लॉग का हर थीम अपने अकॉर्डिंग होता है और उसके अकॉर्डिंग ही उस पर डाटा आप डाल सकते हैं। तो बड़ा छोटा ये कोई बड़ा इशू नहीं है, आपको समझना होगा कि आपका थीम कैसा है, उसके अकॉर्डिंग आपका इमेज का साइज़ होना चाहिए, है ना। तो इस थीम का इमेज का साइज़ मुझे पता नहीं है इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, छोटा बड़ा होगा, देखता हूँ प्रीव्यू एक बार रिफ्रेश करके, ठीक है। वहाँ तो मैंने सेव कर दिया, यहाँ एफ फाइव प्रेस कीजिएगा, पेज रिफ्रेश होगा, आपको समझ में आएगा कि इमेज बड़ा था इसके लिए और या छोटा था, ठीक है। यहाँ देख रहा हूँ फिर से, यहाँ भी ये भी इमेज काफ़ी बड़ा है, दिख रहा है ना, ये भी इमेज काफ़ी बड़ा है, बाहर तक आ गया है, दिख रहा है ना। तो ये एडजस्ट नहीं कर पा रहा है क्योंकि इसको रिसाइज करना होगा, साइज को थोड़ा छोटा करेंगे तो एक आइकन आपको यहाँ पर अपीयर हो जाएगा छोटा सा आपके लोगों का आइकन, ठीक है, क्लियर। तो इस तरीका से आप फोटो पे लगा सकते हैं, अपने आइकन को लगा सकते हैं अपने ब्लॉग के पास, ठीक है। यहाँ से क्लिक करके मैंने कहाँ से किया, हेडर के पास है, ठीक है। उसके बाद यहाँ जो आपको बोला था मैंने सर्च का ऑप्शन, यहाँ सर्च वाला अपीयर है। यहाँ जो भी पोस्ट डालते हैं ये पोस्ट का ही सेटिंग है, जो भी पोस्ट आपका फ्रंट पे रहता है ना वो सारे उसके रिगार्डिंग नंबर ऑफ पोस्ट आपके कितना रहेगा, आपके Blog के मेन स्क्रीन पर, है ना। तो नंबर ऑफ पोस्ट आपका जो स्क्रीन पर रहेगा यहाँ पे लिखा गया ट्वेंटी। अगर आपको इच्छा है कि हम मैं इसको फिफ्टी कर दूँ तो यहाँ फिफ्टी कर सकते हैं, यानी कि पचास पोस्ट एक बार में अपीयर होगा, then नीचे जो भी होगा उसको व्यू मोड करके लोग देख पाएंगे, है ना। इसके रिगार्डिंग होता है ये। उसके बाद आपके Blog में जो भी Blog डलाएगा, जो भी इमेजेस होगा उसका डेट दिखाएगा हेडर पे, ठीक है। जो भी ऑथर होगा उसका नेम शो करेगा। अगर आपने ऑथर का नेम दिया है तो यहाँ पे टिक लगा दीजिएगा, ऑन कर दीजिएगा, ऑथर का नेम भी दिखाई देगा, क्लियर। जब जब डलाएगा पोस्ट तब तक उसका लेवल वगैरह सब चीज़, तो लेवल कैसे लगेगा मैं अभी बताऊंगा आपको, ठीक है, ताकि ऑप्शन और भी बढ़ जाए, क्योंकि विजुअलाइजेशन में आपको मैंने बताया था कि एरिया काफ़ी वाइट वाइट दिख रहा है क्योंकि इसमें डाटा की कमी है, तो डाटा अभी मैं और बताऊँगा कैसे आएगा डाटा, ठीक है। इतना ऑप्शन ऑन करके इस तरीक़ा से आपका पोस्ट दिखेगा, उसमें सारा चीज़ दिखाई देगा, ठीक है ना, क्लियर। इसके बाद इसका इसको आपको सेव कर देना है, क्लियर। अब ये सेव हो जाएगा, फिर आपको लेआउट के राइट पैनल पे ध्यान दीजिए, ये साइड बार जो है आपका, ये तो मेन पोस्ट का था आपका, ठीक है। यहाँ साइड बार पे ध्यान दीजिएगा, ये साइड बार में देखिए ये जो सर्च दिख रहा है उसके बाद फॉलो, उसके बाद आपका ये पेज, ठीक है, उसके बाद एडसेंस के लिए दिया है, तो एडसेंस तभी वर्क करेगा जब आपका ऐड अप्रूव हो जाएगा। आपका ऐड अप्रूव हो जाएगा किसके द्वारा, एक Blogger के साइट से जब आप रिक्वेस्ट करते हो गूगल एडसेंस को, तो वहाँ से अप्रूवल मिलती है, तब जाके यहाँ इस ये एडसेंस के एरिया में आपका ऐड ऑटोमेटिक प्ले होगा, ठीक है, दिखाएगा। उसके बाद अबाउट मी का पेज, ठीक है, तो अबाउट मी का पेज से ऊपर है कौन सा पेज, गौर कीजिएगा, सर्च का पेज, ठीक है। तो यहाँ गौर कीजिए, मैं इस पेज पे दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ जो आपको दिख रहा है ये सर्च ऊपर है, अबाउट मी नीचे है। इसको आप ऊपर नीचे करना चाहते हो तो कर सकते हैं, अबाउट मी को ऊपर और सर्च को कहाँ नीचे। तो यहाँ से लेआउट में आ जाइएगा, ठीक है, बहुत ईजी है। इस पेज को पकड़ के आपको नीचे ड्रैग करके ले आना है, क्लियर। इसी तरीक़ा से लेआउट अरेंज होता है, इसको नीचे करके ले आना है, किसको, सर्च वाले को। जैसे ही सर्च वाला को नीचे लाया, अबाउट कहाँ चला गया, ऊपर चला गया, ऑटोमेटिक ये आपको ऊपर दिखेगा। देखिए मैं रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, एफ फाइव इस पेज में आ गया, एफ फाइव से आपको रिफ्रेश कर देना है, क्लियर। एफ फाइव से रिफ्रेश कीजिएगा, ऑटोमेटिक आपको ये पेज दिखाई देगा। सर्च बॉक्स नीचे आ जाएगा और आपका जो प्रोफाइल था अबाउट मी देखिए, ठीक है, अबाउट मी ऊपर आ गया, सर्च कहाँ आ गया, नीचे आ गया, आ गया ना, बहुत आसान था। इस तरीक़ा से आप ऊपर नीचे करके ड्रैग करके आप रीअरेंज अपने लेआउट को कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप थीम लगाते हो तो ये डाटा अरेंजमेंट से बाहर हो जाता है। तो जब अरेंजमेंट से बाहर होगा तो आपको इसी तरीक़ा से हैंडल करना पड़ेगा, है ना। लेआउट में ऊपर नीचे आपको ड्रैग करके लाना पड़ेगा, क्योंकि नहीं लाइएगा तो फिर आपका Blog का विजुअलाइजेशन जो होगा वो बेहतर नहीं दिख पाएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको अब ले चलता हूँ। इस तरीक़ा से आप फूटर भी लगा सकते हैं, नीचे आपको मन है कुछ लगाने का, ठीक है। यहाँ क्लिक कीजिएगा, जब नहीं है ऑप्शन तो यहाँ से आपको जो जो मन होगा यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं ईजिली, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर आप लेवल, लेवल लगा सकते हैं, पेज लगा सकते हैं, तो यहाँ क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है, तो पेज के लिए एक्टिव हो जाएगा। जो जो पेज आप यहाँ ऐड कीजिएगा वो सारा पेज यहाँ शो करेगा। देखिए एक पेज मैंने ऐड किया ना फुटर में, अब गौर कीजिएगा मैं अभी यहाँ सेव नहीं करूँगा, ठीक है, अभी मैं यहाँ पेज एक ऐड किया हूँ, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप, मैंने एक एट्रीब्यूशन पेज के ऊपर मैंने एक पेज नॉर्मल पेज डाला है, ठीक है, इसमें अभी तक रिफ्रेश नहीं किया हूँ, ध्यान दीजिएगा नीचे कुछ भी नहीं होगा। तो देखिए एक पोस्ट है सिर्फ, नीचे पेज का कोई आइकन नहीं दिख रहा होगा आपको, लेकिन जैसे ही मैं रिफ्रेश करूँगा सेव करने के बाद उसको, क्योंकि मैंने अभी जस्ट ऐड किया है, दिख रहा है ना यहाँ कुछ नहीं है ना ऑप्शन फुटर में, यहाँ देखिए ऑप्शन कैसे आएगा। मैंने अभी लगाया एक पेज, इसको लगाया ना अभी, उसके बाद इसको सेव कीजिएगा। जैसे ही सेव कर लेने के बाद, अभी सेव हो रहा है, इसको सेव कर लेने के बाद देन आपको फिर से आना है उसी पेज पर और वहाँ रिफ्रेश करके देखना है ये आइकन पेज का जो मैंने बनाया वो आया कि नहीं। अभी तक तो ये नहीं दिख रहा है ना, एफ फाइव मैं प्रेस करूँगा, ध्यान देना है आपको, गौर से देखिएगा क्योंकि यहाँ रीअरेंजमेंट हो रहा है। रीअरेंजमेंट अगर सही से नहीं देखिएगा तो हो सकता है मे बी आपसे कुछ गलती हो जाए। देखिए एक पेज का आ गया आइकन, आ गया ना, यहाँ अभी तक नहीं था ना कुछ, यहाँ पेज का आइकन आ गया। ये होम पेज है, आप क्लिक कीजिएगा तो अपने मेन पेज पे चले जाइएगा। मेन पेज मतलब फ्रंट पेज, यानी कि फ्रंट मतलब ऊपर से टॉप पे, ठीक है ना, टॉप पे आ जाइएगा। क्लियर। ये जो दिख रहा है ये हट जाएगा, गलती हो गया तो ऐसे आप करके क्या कीजिएगा, यहाँ से आइएगा अपना मेन हेडर पे, यहीं से आपने लगाया था इसको, यहाँ से आकर के हटा दीजिएगा। जब तक आपके साइज़ के, के लायक नहीं होगा कोई इमेज तब तक आप यूज़ नहीं कीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, ऑटोमेटिक ये रिमूव हो जाएगा। देखिए हो गया ना रिमूव, ऑटोमेटिक रिमूव हो गया, क्योंकि मैंने यहाँ से अब सेलेक्ट ही नहीं करना है। जब साइज़ का इसके अकॉर्डिंग मैं सेट कर दूंगा तो उसके बाद मैं देखूंगा इसके डायमेंशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि इस इमेज का पहले आपको डायमेंशन देखना होगा कि इस इमेज का डायमेंशन कितना है, देन आपको उसके अकॉर्डिंग पिक्सलाइज करना होगा, छोटा करना होगा आपको लेंथ ब्रेथ दे करके, ठीक है। यहाँ सेव कर दीजिएगा, क्लियर। अब आपका ये इमेज हट चुका है, आप यहाँ, यहाँ से क्लिक कीजिएगा सेव पे, ये जो भी सेटिंग मैंने किया वो सेव हो जाएगा। देन यहाँ से रिफ्रेश करके आप देखिएगा ये फोटो हट जाएगा, ठीक है। देखिए क्लियर, ये फोटो हट गया, इजी था ना। अब हम लोग को समझना है हेडर फुटर, मैंने सब चीज़ देखा तो आपके पास लेआउट में बहुत सारे ऑप्शन हैं हर गैजेट के अंदर। गौर कीजिएगा, हर गैजेट के अंदर आपके पास नया नया ऑप्शन होता है, आप जैसे चाहें वैसे साइड में भी, ठीक है, साइड बार में भी, या फिर आपको इच्छा है तो फुटर में भी footer one, footer two, two side footer है। आपको मन है यहाँ से कुछ ऐड करने का तो यहाँ से क्लिक कीजिएगा फुटर टू पे या फुटर वन पे, आप इसमें से जो भी आपको मन है यहाँ पे ऐड लगाने का तो ऐड पे क्लिक कर लीजिए, एडसेंस का एक पेज हो जाएगा। आपको मन है ब्लॉग सर्च का यहाँ पे लगा दे आइकन, तो ब्लॉग सर्च का जैसे आपको ऊपर दिखाया था इसमें ब्लॉग सर्च का, आपको मन है कि प्रोफाइल ऊपर भी दिखे नीचे भी दिखे तो यहाँ प्रोफाइल का एक दे दीजिए, ऑटोमेटिक प्रोफाइल भी आपको दिखेगा, देखना चाहते तो देख लीजिए, यहाँ क्लिक कीजिएगा, ठीक है, यहाँ देखिए ऐड हो जाएगा। अबाउट मी दिखा हुआ ना, यहाँ सेव कर लीजिए आप सिर्फ बस। अब देखिए अबाउट मी का ऊपर भी पेज था ना, यहाँ भी एक पेज आ जाएगा। मैं रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। फुटर में यहाँ पे ऐड किया हूँ, ठीक है, मैं यहाँ सेव करता हूँ, ठीक है, यहाँ सेव किया, फुटर लग चुका है अबाउट मी का, क्लियर। फुटर टू में मैंने अबाउट मी का लगाया है एट्रीब्यूशन के ऊपर, क्लियर। अब इसको देख लेते हैं लगा है कि नहीं। अभी तक देखिए मैं रिफ्रेश नहीं किया हूँ, अभी तक आपको दिख रहा होगा इसमें नहीं लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ है ना, क्लियर। यहीं पर आएगा, यहीं पर मेरा प्रोफाइल आएगा। मैं सेव करता हूँ, एफ फाइव प्रेस कीजिएगा, ऑटोमेटिक रिफ्रेश होगा पेज और देन आपको शो करेगा यहाँ पे, ठीक है। एफ फाइव प्रेस करने के बाद ही याद रखिएगा, देखिए आ गया ना। इस तरीका से आप जहाँ चाहे वहाँ आपके पास ऑप्शन है, जो भी चीज़ चाहे रीअरेंज कीजिए, ऊपर लगाइए, नहीं रखना है तो रिमूव कर दीजिए, तो आपका इस रिमूव का भी ऑप्शन है। अगर नहीं रखना है इसको तो क्लिक कीजिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से रिमूव कर दीजिए कि ये गलत जगह है, यहाँ ठीक नहीं लग रहा है, जहाँ था ऊपर में वहीं ठीक है वो, ठीक है। तो यहाँ दूसरा लगाया था मैंने, पहला तो वहाँ है ही, यानी कि दो अभी तक प्रोफाइल लग चुका था, तो मैं एक को हटा देता हूँ, ठीक है, ये क्योंकि ये प्लेस सही नहीं है आपके अबाउट को लगाने के लिए। अबाउट जब भी होना चाहिए तो आपके टॉप पे होना चाहिए, राइट में होना चाहिए या लेफ्ट में होना चाहिए, लेकिन टॉप में ही होना चाहिए। फूटर में इसकी ज़रूरत नहीं है। फूटर में अगर आपको लगाना भी है तो आपके पास जितने भी पेजेस है उसको आप लगा सकते हैं, इच्छा है तो, ठीक है। पेजेस जो मैंने आपको पिछला लेक्चर में बताया था कि बहुत सारा पेज बनाया था आपको, वो सारे पेज को आप फूटर में यूज कर सकते हैं अगर आपको इच्छा है तो, ठीक है। अब बात उठती है कि इतना सारा चीज़ तो हमने देखा यहाँ पे, इसको खोलने के बाद मैंने क्या-क्या देखा, फिर से आपको रिवाइंड कर देते हैं। एडसेंस का फीचर था यहाँ, फीचर पोस्ट था, ब्लॉग सर्च था, एच टी एम एल का कोडिंग आपको आता है तो एच टी एम एल ऑप्शन दे दीजिए, इसके अंदर कोड में आपको थोड़ा लिखना पड़ेगा तब उसका, उसके बाद ही कोई विजुअलाइजेशन होगा। ब्लॉग आर्कीव का ऑप्शन है, पेज हेडर का ऑप्शन है, फॉलोअर आपके बढ़ेंगे तो फॉलोअर का भी एक आइकन दे सकते हैं कि जैसे कि जैसे फॉलोअर आपका बढ़ते जाएगा यहाँ पे काउंटिंग आपका ऑटोमेटिक होते जाएगा, ठीक है। इमेज का कर सकते हैं, लेवल का कर सकते हैं, पेज कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं, टेक्स्ट में लिख सकते हैं, या पॉपुलर पेस्ट कोई होगा आपका पोस्ट पॉपुलर तो ऑटोमेटिक यहाँ प्रीव्यूज फोटो का दिखने लगेगा, ठीक है ना, पॉपुलर पोस्ट का। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, ठीक है, गौर कीजिएगा, यहाँ पे क्लिक किया मैंने, ठीक है। जो भी लास्ट ईयर का होगा या ऑल टाइम का लगा दीजिए, या थर्टी, थर्टी डेज़ का लगा दीजिए, सेवन डेज़ का लगा दीजिए, ठीक है। तो मैं लास्ट ईयर का नहीं, सेवन डेज़ के अंदर का या थर्टी डेज़ के, थर्टी डेज़ का मैं लगाता हूँ, जो पॉपुलर पोस्ट होगा, सेव करता हूँ यहाँ से, वो यहाँ पर उसका फ़ोटो दिखाई देगा। यहाँ पे तो लगा दिया मैंने, इसको सेव कर लेना है क्योंकि ये अभी लेआउट है, मेन स्क्रीन तो यहाँ है, है ना। यहाँ पे आना है, रिफ्रेश करके देखना है कि फूटर में मैंने लगाया है पॉपुलर पोस्ट का। रिफ्रेश कीजिए एफ फाइव से, देन आपको अपीयर होगा डिस्प्ले, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी, ठीक है, यहाँ पर आपको वो नज़र आएगा। देखिए यहाँ आइकन आना नज़र, क्योंकि अभी मैंने फ़ोटो डाला नहीं है। फ़ोटो जैसे ही डालूंगा तो यहाँ फ़ोटो आएगा पॉपुलर पोस्ट में ऑटोमेटिक। एक फ़ोटो जो मैंने यहाँ से पोस्ट में डाला है, इसमें से कोई एक फ़ोटो जो लोग बार बार खोजेंगे, सर्च करेंगे, ढूंढेंगे, टच करेंगे, क्लिक करेंगे, तो ऑटोमेटिक वो पॉपुलर बन जाएगा। ठीक है, अगर चार पांच आदमी तक एक फ़ोटो लगातार अगर देखा गया तो ऑटोमेटिक उसका विजुअलाइजेशन यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। लेकिन कुछ दिन के बाद यहाँ आपको पॉपुलर पोस्ट का आइकन पे आपको एक इमेज दिखेगा आपके कोई भी फ़ोटो में से कोई एक। ठीक है, इस तरीक़ा से आप कोई भी यहाँ पे ड्रैगिंग करके जहाँ जहाँ आपको मन है ऊपर नीचे अरेंज भी कर सकते हैं खींच खाच के। आपको नहीं रखना है तो राइट क्लिक इस पर क्लिक कर देना है एडिट पे, और जो चीज़ नहीं चाहिए बिल्कुल बेझिझक यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, आपका फालतू का आइकन नहीं रखिएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा पेज पे थोड़ा ऑप्शन बनाने का, यानी कि इधर जो एरिया खाली है मज़ा नहीं आ रहा है ना। जब मज़ा नहीं आ रहा है तो हमको आइकन बनाना आना चाहिए, तभी हम यहाँ पे आइकन भर पाएंगे। ठीक है, कैसे होगा देखते हैं। तो यहाँ पे आपको लेवल लगाना पड़ेगा, हर पोस्ट का अपना एक लेवल होता है। जैसे मैं यहाँ पे पोस्ट पे आ जाऊँ, पोस्ट पे आता हूँ, पोस्ट पे क्लिक कर लेना है आपको। हर पोस्ट का अपना एक लेवल होता है और वो लेवल दिखाई तभी देगा जब आप लेवल बनाओगे। ठीक है, तो लेवल बनाने से पहले आपका एक लेवल आइकन होना चाहिए। तो लेवल आइकन तो मैं दिखा दूंगा, पहले यहाँ हम लोग लेवल लगा लेते हैं सारे पोस्ट में। जैसे इस पोस्ट को मैंने खोला, ठीक है, ये पोस्ट हमारा क्या है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझिएगा, क्योंकि हम ऑप्शन बनाने की बात करें, राइट साइड में एरिया खाली है तो वहाँ लेवल का ऑप्शन हम देंगे इसको। ठीक है, जैसे मान लीजिए ये पोस्ट मैंने डाला था, ठीक है, ये पोस्ट शायद I think social media poster है, है ना, सोशल मीडिया पोस्टर है ये। तो ये सोशल मीडिया पोस्टर यहाँ लिखा हुआ है, मैं चाहता हूँ यहाँ लेवल में लिखा रहे, यहाँ लेवल पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ क्लिक कीजिएगा, ठीक है, यहीं पे लिखना है आपको लेवल। ठीक है, यहाँ लिख दीजिएगा मीडिया पोस्ट, सिर्फ लिखिए मीडिया, मीडिया पोस्ट, क्लियर, एक लेवल तैयार हो गया। क्लियर, ये एक लेवल आपका तैयार हो गया। ठीक है, एक लेवल आपका मीडिया पोस्ट तैयार हो चुका है। यहाँ से आप क्लिक करके इसको अपडेट कर दीजिए। ठीक है, एक लेवल इजीली आप एक लेवल अभी तैयार कर लिए हैं। दूसरा पोस्ट में चलते हैं, क्लियर, दूसरा पोस्ट में चलते हैं, एक तो तैयार हो गया, दूसरा पोस्ट पे जाइएगा बैक करके, दूसरा पोस्ट को भी खोलना है, ये थंबनेल है ना, जैसे इस पर क्लिक कर लीजिए, दूसरा पोस्ट है ये मीडिया पोस्ट, एक लेवल लगा दिया, यहाँ दिख रहा है आपको मीडिया पोस्ट। उसी तरह दूसरा लेवल, दूसरा थंबनेल है, तो दूसरा लेवल का नाम हम लोग थंबनेल देंगे। ठीक है, थंबनेल क्लिक कर दीजिए ना, लेवल, लेवल खोल लीजिएगा, यहाँ लेवल दिख रहा है, क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ इसका नाम दे दीजिए थंबनेल, ठीक है, थंबनेल्स, थंबनेल्स हो गया, दूसरा हो गया, इसको भी अपडेट कर दीजिए, दूसरा लेवल लग गया, ठीक है, दूसरा लेवल लग गया। तो अगर जब भी हम पोस्ट डालेंगे सोशल मीडिया का तो मीडिया पोस्ट उसका लेवल का नाम होगा। जब भी इस टाइप का थंबनेल डालेंगे उसका नाम थंबनेल होगा, तो लेवल ऑटोमेटिक उसको कैच कर लेता है, ठीक है। अब हम मान लीजिए कि दूसरा मैं आपको दिखाएं, अभी दो तो लगा दिया हमने, तीसरा हम ट्राई करते हैं आपको, एक हमने थंबनेल लगाया और एक हमने मीडिया पोस्ट लगाया, एक और थंबनेल लगाते हैं, ठीक है। एक बार जब थंबनेल दे दिया तो ऑटोमेटिक वहाँ ऑप्शन बनेगा, आपको उसमें से चुनना है, ठीक है। यहाँ देखिए थंबनेल यहाँ भी रहेगा हेडिंग, ठीक है। यहाँ मैं जो पोस्ट थंब ये यूज करूँगा लेवल, उसका नाम होगा थंबनेल, ठीक है, थंबनेल। देखिए यहाँ आ गया ना, इसको सेलेक्ट करना है आपको, अब नया लिखना नहीं है, सेलेक्ट कर लिया हमने तो यानी कि ये लगा के दूसरा थंबनेल हो जाएगा मेरा, ये लगा के दूसरा थंबनेल हो जाएगा, ठीक है। तो दो हमने थंबनेल यूज़ किया अभी तक लेवल में, और एक हमने पोस्ट किया है। पोस्ट में एक और हम चाहेंगे कर लें, चाहे एक लोगो है ना हमारा नीचे, एक लोगो को कर देते हैं लेवल, यहाँ क्लिक कीजिएगा, ठीक है, एक नया नाम से भी हो जाएगा ऐसे, ठीक है। यहाँ लेवल आपको लिखना होगा क्योंकि इसमें से अब चुनना नहीं है, क्योंकि दो हमने बनाया है अभी तक, थंबनेल और मीडिया पोस्ट, इसका नाम होगा लोगो, लोगो, ठीक है। ये भी एक नया हो गया, हो गया, ये क्लियर है। अब इसको अपडेट कर दीजिए यहाँ से, ठीक, ये अपडेट हो गया, यानी कि हमारे पास तीन लेवल हो चुका है। कितना लेवल हो चुका है? तीन। यानी कि कभी भी कोई भी व्यक्ति अगर हमारे किसको प्रोफाइल में विजिट करता है तो उस अवस्था में उसको मेरा डाटा खोजना आसान हो जाए, इसलिए हम लोग लेवल करते हैं, ठीक है। कैसे आप समझ लीजिए, यहाँ लोगो में हमने एक लोगो दिया है, यहाँ लेवल में हमने एक मीडिया पोस्ट दिया है, लेवल में हमने एक थंबनेल दिया है, ठीक है। अब ये हो गया कंप्लीट, मैं बैक आता हूँ, सेव कर दिया हूँ। अब दिखाता हूँ लेवल कैसे शो होगा, कहाँ शो होगा, ठीक है। देखिए यहाँ दिख रहा है ना आपको लोगो, इसका नाम लोगो है लेवल में, और ऊपर में दो तीन पोस्ट था हमारा, एक मीडिया पोस्ट, एक दो थंबनेल, दिख रहा है। अब यहाँ आते हैं मेन पेज में हम लोग। मेन पेज में देखिए रिफ्रेश करके क्या लेवल है यहाँ पे, पहले देख लेना है, नहीं होगा तो हम लगाएंगे भी। देखिए यहाँ लेवल आ गया, दिख रहा है, कैसे आ गया, यहाँ लेवल है ना, रिपोर्ट एब्यूज़ के बगल में लेवल है, यहाँ से आदमी इजीली सर्च कर पाएगा। क्या आप उसको माने कि सिर्फ लोगो हम देखें तो लोगो पे क्लिक कर देगा, लोगो पे जैसे ही क्लिक करेगा तो सिर्फ लोगो अपीयर हो जाएगा। देखिए आ गया ना, बाकी कुछ नहीं। ये तो नीचे फीचर पोस्ट है, ये रहेगा, ठीक है, लोगो आ गया। उसी तरह मान लीजिए कि हमने दो थंबनेल का यूज़ किया था, थंबनेल पे क्लिक करेंगे तो वही दो थंबनेल आएगा सिर्फ, ठीक है। देखिए वही दो थंबनेल आएगा सिर्फ, उसके अलावा कुछ भी नहीं आएगा। देखिए ठीक है, दो थंबनेल मैंने डाला था, दो थंबनेल आ गया। उसके बाद ये फीचर पोस्ट है, ये तो रहेगा ही रेगुलर।
तो इस तरीका से हम लेवल का यूज करेंगे तो लेवल मेरा अरेंजमेंट में होता है और यहाँ से किसी भी व्यक्ति को जो हमारे Blog पे विजिट करेगा उसको आसान हो जाएगा यहाँ से सर्च करके निकालना कोई भी डाटा को। अगर उसको मैंने थंबनेल निकालना तो थंबनेल पे क्लिक करेगा, थंबनेल सारा डिस्प्ले होगा, लोगो पे क्लिक करेगा तो लोगो सारा डिस्प्ले होगा। इस तरीका से वो उसको आसान हो जाएगा ये काम करना, ठीक है ना। अब ये चीज़ लेवल को हम चाहते हैं कि आर्कीव के नीचे रहे, आर्कीव के नीचे रहे, ये गलत जगह पे है, हमें लग रहा है कि ये गलत जगह पे है, ये आर्कीव के नीचे होना चाहिए। तो यहाँ हम आ जाएंगे बिल्कुल जैसे आए थे लेआउट में, ठीक है। और हमको पता ही है कि अरेंजमेंट क्या था इसमें, तो उस तरीका से हमको अरेंजमेंट करना है इसमें, ठीक है, क्योंकि हमारा यहाँ पर था आर्कीव के नीचे डालना है किसको, लेवल को। चलिए हम लेवल गौर करते हैं कि आर्कीव कहाँ पे है, यहाँ पर, ठीक है। यहाँ देखिए लेवल कहाँ लगा हुआ है, रिपोर्ट एब्यूज़ के राइट हैंड साइड में। हम चाहते हैं कहाँ रहे, आर्कीव के नीचे, तो यहाँ Blog आर्कीव है, ठीक है। इसको ड्रैग करके लाइए और इसके पास छोड़ दीजिए। देखिए तो लेवल कहाँ चला गया, ऊपर है, आर्कीव नीचे है, तो इसको नीचे रखना है, ऑटोमेटिक वो ऊपर चला जाएगा। Blog आर्कीव चला गया ऊपर और लेवल आ गया नीचे। अब इसको सेव कर लीजिए, ठीक है, अरेंज हो गया, बिल्कुल बहुत बेजोर तरीका से अरेंज हो चुका है। अब इसका प्रीव्यू देखिएगा, काफ़ी बेहतर दिखेगा आपको, ठीक है। दिखाता हूँ मैं आपको, आता हूँ मेन पेज में, रिफ्रेश करता हूँ एफ फाइव से, ठीक है। अब देख लीजिए आ गया Blog आर्कीव के नीचे आ गया level, logo, media post, thumbnail. तो इस तरीका से आपका ये पैटर्न, जितना आप लेवल यूज कीजिएगा, जितना पोस्टर डालिएगा उसके अकॉर्डिंग लेवल होगा आपका, और लेवल जितना होगा वही लिस्ट को क्या करेगा, बढ़ाता चला जाएगा, ठीक है। लिस्ट को क्या करेगा, बढ़ाता चलाएगा। इस तरीका से आपका ये इसमें डाटा और धीरे धीरे करके इंक्रीज होता चला जाएगा। सिर्फ यही नहीं, आर्कीव भी आप जब भी डेट पे आप पोस्ट डालोगे आर्कीव भी बनेगा और लेवल भी बनेगा, ठीक है, दोनों बनेगा, ठीक है। तो इस तरीका से आपने लेआउट करना, डिजाइनिंग करना सीखा अपने पूरे Blog को। इस तरीका से आप Blog को डेकोरेट कर सकते हैं, लेआउट सेटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना नहीं भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो मेरा नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है उसमें मैं बताने वाला हूँ कि किस तरीका से आप न्यू टेम्पलेट और न्यू थीम का यूज़ कर सकते हैं अपने Blog के अंदर। बिल्कुल किस तरीका का थीम, किस तरीका का पोस्टर मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे मेरा एक और साइट है, मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीका का डिज़ाइन कैसे डेकोरेट होगा आपका थीम, वो मैं बताऊंगा। जैसे ये ऑनलाइन मूवी वाला मेरा Blog है, मैं इसका विजुअलाइजेशन आपको बता देता हूँ, उस तरीका से आपको समझना होगा, ठीक है। यहाँ मैंने खोला और इसके प्रीव्यू को आप देख लीजिए। इस तरीका का प्रीव्यू अगर आप चाहते हैं नेक्स्ट Blog, अपकमिंग Blog देखना पड़ेगा, तभी आप सीख पाइएगा, ठीक है। व्यू Blog पे क्लिक कीजिए, यहाँ जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप तो आपके पास एक नया विंडो अपीयर हो जाएगा ऑनलाइन मूवी वाला का। और यहाँ से आप इजीली तो दिख रहा होगा आपको ये पोस्ट सारा Blog पे जो डाला हुआ है। इस तरीका का अगर आप चाहते हैं कि आपका Blog भी इस तरीका का विजुअलाइजेशन दिखाई दे आपके Blog में, तो आपको नेक्स्ट वीडियो पे आना पड़ेगा, तभी आप जान पाइएगा कि इस तरीका का कैसे थीम लगता है, है ना। इतना कलरफुल, इतना डेकोरेटिव, इतना बढ़िया इम्पैक्ट, विजुअलाइजेशन इतना बेहतर। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीका से हम इस तरीका का थीम और टेम्पलेट का इस्तेमाल करके हम इस तरीका का डेकोरेशन कर सकते हैं अपने Blog को, ठीक है। तो इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो में आना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको अगर चाहिए थीम तो बिल्कुल आप विजिट कीजिए नेक्स्ट वीडियो, मैं आपके लिए लाऊंगा इससे भी बेहतर वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।